Okay guys, we are live. So hi everyone, welcome to IFAS. स्वागत है आप सबका IFAS के मंच में। चलिए गाइस फटाफट से जुड़ जाइए। यस, कैसे हैं आप सब लोग, क्या हाल चाल? एकदम बढ़िया। ओके, किरण है हमारे साथ, कह रहे हैं good morning sir ji, very good morning. Chief of the god good morning sir, very good morning chief of the god. Renu Panwar good morning sir, very good morning Renu ji. सबसे पहले तो मुझे ये बताइए, am I audible as well as clearly visible to you? Yes, एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए आप कि मैं आपको अच्छे से सुनाई दे रहा हूँ, अच्छे से दिखाई दे रहा हूँ, तो फिर हम आज का सेशन शुरू कर सकते हैं। यस यस, चलिए बहुत अच्छी बात है। निशा जी जुड़ गए हमारे साथ। Good morning sir, very good morning, very good morning. देखो दोस्तों, ठीक है, तो जुड़ जाइए आप, फटाफट से जुड़ जाइए। और सबसे पहले आपको क्या करना है, यस, जब भी मैं सेशन लेता हूँ, यस, आपको पता है कि आपको क्या करना है, है ना। सबसे पहले तो लाइक ठोकना है गाइस, है ना। सेशन में जैसे ही आते हैं लाइक दबा देना है, है ना। फिर आगे बढ़ना है, थोड़ा सा आपको क्या करना है, फिर सेशन को शेयर करना है, है ना। जितना ज़्यादा सेशन को शेयर करोगे उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। यस, ये सभी को पता है, है ना। यस, बहुत बढ़िया। चीफ ऑफ द गॉड, तीन स्टेप वाली रिएक्शन जैसे होती है, है ना। हमारी तीन स्टेप से सेशन शुरू होती है, है ना। सबसे पहले तो लाइक करो, सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, और थर्ड ऑप्शन जो है, थर्ड स्टेप जो है वो थोड़ा सा क्या कह सकते हैं, हाँ कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है। यस, जो भी आप हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं वो सबसे पहले तो सब्सक्राइब भी कर लो। ओके, ये होता है हमारा थर्ड स्टेप। बट अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है, ठीक है, तो फिर से उस बटन को आपको छूना भी नहीं है, है ना। पता चले ना कि जो हम सेशन ला रहे हैं आपके लिए, आपको पता चल जाएगा नोटिफिकेशन के थ्रू। चलिए गाइस, जुड़िए जुड़िए, सारे लोग जुड़ जाइए। Okay, good morning, let's learn chemistry, very good morning. Anita, good morning sir, very good morning. Swinky, good morning sir, very good morning. M H K M, good morning sir, very good morning M H K M. Bhakti, good morning sir, very good morning. तो देखो दोस्तों, यस, किरण साहब कह रहे हैं कि sir Rajiv sir group theory की क्लास, बिल्कुल बिल्कुल वो भी कंटिन्यू करेंगे। देखो जो क्लास चल रही है वो चलते रहेगी, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आगे पीछे हो सकती है, बट राजीव सर को थोड़ा सा काम आ गया तो फिर वो मंडे से शुरू करने वाले हैं session. Okay, don't worry about that, sir continue करेंगे अपनी ग्रुप थ्योरी। मज़ेदार ग्रुप थ्योरी चल रही है, मैंने देखा है सेशन, बहुत प्यार दे रहे हैं आप सब। और उसी तरीके से आपको भी क्या करना है, जो हम periodicity शुरू करने वाले हैं उसमें भी आपको ढेर सारा प्यार बरसाना है, जैसे आप राजीव सर के लेक्चर पे बरसा रहे हो। ओके, यस, तो ये तो डाउट क्लियर हो गया कि राजीव सर की ग्रुप थ्योरी चलेगी, है ना। Don't worry about that, Rajiv sir आएंगे, आपकी ग्रुप थ्योरी लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखो, अब आपको बताता हूँ कि मैं periodicity लेकर क्यों आया हूँ आज, है ना। तो दो चीज़ें होती हैं। मान लीजिए अगर आपको दिल्ली जाना है, है ना, तो आप क्या करते हो, thank you sir ji, okay sir ji, okay thanks, चलिए बहुत अच्छी बात है। अंकिता कह रहे हैं ग्रुप थ्योरी लेक्चर कंप्लीट कराइए प्लीज़। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। राजीव सर को थोड़ा सा ऐसा कुछ काम आ गया, बट जब वो वापस आ जाएंगे तो अपनी ग्रुप थ्योरी कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। आपके लिए जो यहाँ पर सर लेकर आए हैं ग्रुप थ्योरी, वो पूरी करके ही जाएंगे sir. Okay, don't worry about that, group theory complete होगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके ठीक है, तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं गाइस। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ठीक है, तो चलिए periodicity की शुरुआत करते हैं, ठीक है। एक बार अगर आप सेटल डाउन हो जाए, है ना, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। अब periodicity लाने का मेरा मकसद क्या है। अब पिछले कुछ दिनों पहले ही 18 सितंबर में आपका नेट एग्जामिनेशन हुआ, आपको पता है कि कैसा आया था एग्जामिनेशन, थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड था, है ना। जो पिछली बारी हुआ था फरवरी वाला, है ना, वो थोड़ा सा ईजी आ गया था। तो बच्चों के दिमाग में यही चल रहा था कि हाँ इस बार भी पेपर ऐसा ही आएगा, और जैसा पेपर आया 18 सितंबर का, वो थोड़ा सा बच्चों को, काफ़ी बच्चों को मैं कह सकता हूँ कि एक झटका लग गया, है ना। तो यस, ये चीज़ हुई। अब इसीलिए मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा कि बेसिक से शुरू करते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि हम बड़े-बड़े कॉन्सेप्ट के चक्कर में हम छोटे कॉन्सेप्ट छोड़ देते हैं जो आपको बहुत बड़ा झटका देते हैं, है ना। बड़ी-बड़ी चीज़ें सोच लेते हैं हम दिमाग में, बट जब करने जाओ तो गिर जाते हैं, है ना, वो भी मुंह के बल। तो इसीलिए अच्छा है कि हम बेसिक से शुरू करें, है ना। बेसिक से अगर शुरू करते हैं, सारी प्रॉपर्टीज़ को, सारी चीज़ों को आप अच्छे से फंडामेंटल्स को समझ लेंगे, तो फिर आपके लिए coordination, OMC, main group, bio inorganic, सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, बच्चों का खेल हो जाएगा, है ना। बस वो जो मोटी-मोटी बातें बचती हैं, कोऑर्डिनेशन, ओएमसी, वैसे वाली बातें डिस्कस करनी है। बट जो मेन फंडामेंटल्स होते हैं, फंडामेंटल्स ही होते हैं, है ना। जिस तरीके से हम केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टीरियो केमिस्ट्री की बात करते हैं, जीओसी की बात करते हैं, एरोमेटिसिटी की बात करते हैं, है ना, कितने ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। उसी तरीके से इनऑर्गेनिक में भी आपकी periodicity कह लो, केमिकल बॉन्डिंग कह लो, इवन एटॉमिक स्ट्रक्चर, है ना, वो जो हम थोड़ा बहुत इसको फिजिकल में ही डिस्कस कर लेते हैं, तो वो सारी चीज़ें बेसिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी।
ओके, तो ये बात समझ लीजिएगा, ऐसा नहीं कि periodicity आपका एक हल्का चैप्टर है। ओके, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका एक बेस सेट करेगा जिस पे आपकी पूरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री डेवलप होने वाली है। तो अच्छे से सुनना है गाइस, ध्यान से सुनना है, जो भी हम पॉइंट्स डिस्कस करेंगे वो पूरा हम क्या करेंगे, पूरी periodicity को 100% कवर करेंगे, है ना। ऐसी periodicity पढ़ेंगे जिससे आपके कोई डाउट्स, कोई दिक्कत नहीं रह जाए और आने वाले सारे इनऑर्गेनिक टॉपिक में आपको ये सदा से हेल्प करती रहेगी। ओके, यस, हल्के में नहीं लेना है, चिप ऑफ द गॉड सही बताया आपने, क्योंकि इस बार इस <laughs> यस एक बहुत खतरनाक क्वेश्चन आ गया था periodicity में, वो भी 4 नंबर का, है ना। तो फिर इसको भी आपको कम नहीं समझना है, कोई भी टॉपिक कम नहीं है। ओके, जैसे क्वांटम की बात कर लो, इस बार क्वांटम को थोड़ा ज़्यादा वेटेज दिया, तो इस तरीके से कम ज़्यादा होते रहता है। ओके, और रही बात periodicity की, केमिकल बॉन्डिंग की, बेसिक टॉपिक है तो सब जगह यूज़ होता है, तो ये सबसे अच्छा है कि आप इसी पे ज़्यादा फोकस कर लो। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है गाइस। क्वेश्चन सर वो क्वेश्चन भी बता दो। यस बिल्कुल मोहसिन, सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, है ना। जैसे जैसे हम कॉन्सेप्ट कवर करते जाएंगे उस कॉन्सेप्ट पे जो भी क्वेश्चन बनता है हमारा, वो सारे 2 मार्क्स के हो, 4 मार्क्स के हो, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन ले लो, सारे क्वेश्चंस हम लेते चलेंगे इस सेशन में। So don't worry about that, है ना। Periodicity शुरू हुई है तो 100% कवर करके ही हम इसमें, आ, फुल पॉइंट लगाने वाले हैं, फुल स्टॉप लगाने वाले हैं। यस, और एक बात इंपॉर्टेंट है, यस इस बारी मैंने जो मॉक टेस्ट बनाया था वैसा ही क्वेश्चन बनाया था गाइस, यस जैसा आपके इस एग्जामिनेशन में पूछा गया था। तो जिन जिन लोगों ने मॉक टेस्ट दिया है उनके लिए बहुत ज़्यादा वो फ़ायदेमंद साबित हुआ है, है ना। तो सेम क्वेश्चन बनाया था मैंने, ऐसा कह सकता हूँ कि सेम क्वेश्चन आ गया था आपके एग्जामिनेशन में, जैसा हमने मॉक टेस्ट में उसको डिज़ाइन किया था periodicity वाला क्वेश्चन को। ओके, यस, आपको 3-4 कॉन्सेप्ट मिलाकर एक कॉन्सेप्ट बनाकर पूछ लिया गया था। आयनाइजेशन एनर्जी, लैटिस एंथैल्पी, ये वो ढेर सारी चीज़ें पूछ ली थी। उसी तरीके का क्वेश्चन हमने मॉक टेस्ट में भी डाला था, आप शायद आपको पता नहीं होगा, बट अगर आपने टेस्ट सीरीज़ दी है, अपने अगर आपने मॉक टेस्ट अटेम्प्ट किया तो यस आपको पता होगा कि कैसा क्वेश्चन हमने दिया था। ओके, चलिए जी, बहुत अच्छी बात है। तो यस चलिए शुरू करते हैं हमारे सेशन को। और सेशन को शुरू करने से पहले एक बार आखिरी बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, यस सेशन को शेयर कर दीजिए गाइस, फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए। अगर आप अभी जुड़े हो तो लाइक कर दीजिए, और अगर आप नए जुड़े हो चैनल से तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे जो हम सेशन लाते रहेंगे वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे जब आपको पता चलेगा, है ना। यस, हम सेशन ला रहे हैं और आपको पता नहीं चल रहा, ये थोड़ी सी दुखद बात हो जाएगी फिर।
ये चैप्टर सेट में आता है क्या? एम एच सेट में भी आएगा Bhakti ji, yes M H SET में आएगा, सभी में पूछा जाता है ये चैप्टर। बस वही है कि कभी कभार आपको पता चलता है, कभी कभार आपको पता नहीं चलता है ना, कि periodicity से ही क्वेश्चन पूछा गया है, या फिर ऐसा होगा कि दूसरे जो आपके चैप्टर्स है, कॉन्सेप्ट्स है, टॉपिक्स है, उनमें ये वाले कॉन्सेप्ट्स यूज़ किए जाएंगे। ओके ठीक है गाइस, चलिए क्या हम सेशन को शुरू करते हैं गाइस? यस, क्या हम सेशन का शुभारंभ कर सकते हैं? एक बार जल्दी से यस करके कमेंट कर दो, फिर हम सेशन को शुरू कर देंगे। ओके, तो ढेर सारी बात करनी है, फटाफट टाइप कीजिए। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है, पेन पेपर लेकर बैठते हैं। यस, ये बहुत अच्छी बात कही भक्ति जी। ओके यस, आप अपने नोट्स बना ले सकते हो यहाँ से। ओके, कोई भी आपको क्वेश्चन अच्छा लग रहा है, कोई भी आपको कॉन्सेप्ट्स अच्छा लग रहे हैं, या फिर आपने ऐसा कॉन्सेप्ट पहली बार सुन रखा है, है ना, तो ये आप नोट डाउन कर लेना ताकि आपको आगे भी काम आए, है ना। नोट्स प्रॉपरली बना सकते हो आप, और जो भी हम डिस्कस करेंगे अगर वो आपके पास नोट्स के फॉर्मेट में है तो क्या ही बात है सर, मज़ा आ जाएगा आपको भी। ओके, नोट्स भी दे दो sir after chapter complete sir. Okay जी, ओके ठीक है, जो भी आप बोलेंगे यस, सारी बातें कबूल हैं। बट अगर आपने सेशन को शेयर नहीं किया है तो गाइस देखो मैं नाराज़ हो जाऊंगा, है ना। जो नोट्स <laughs> मिलने हैं, जो लेक्चर में क्वेश्चन मिलने हैं, वो थोड़े से कम कर दूंगा फिर, ठीक है। अब ये आप पे डिपेंड करता है आपको क्या चाहिए। चलिए जी, रश्मि जुड़ गए हमारे साथ, गुड मॉर्निंग सर। सौम्या कह रहे हैं good morning sir, very good morning everyone, very good morning. जो भी अभी हमारे साथ जुड़े हैं, good morning to all of you, welcome to the platform of IFAS। ठीक है, फटाफट सेटल डाउन हो जाइए, हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हम बात करने वाले हैं regarding your this periodicity chapter. ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारे periodicity को। ओके, तो देखो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सर है ना, periodicity शुरू करने वाले, बट सर periodicity में हम क्या क्या चीज़ें देखने वाले हैं। तो ये है आपके periodicity चैप्टर या फिर पीरियोडिक ट्रेंड्स के लो, उसका हमने क्लासिफिकेशन किया है। ओके, और इस चैप्टर के लिए मैं फॉलो कर रहा हूँ रेफरेंसेस अटकिंस, मेनली तो मैं अटकिंस ही फॉलो करूँगा, साथ ही साथ मिसलर, टार और हाउस क्राफ्ट, ये तीन रेफरेंसेस को मैं लेकर चल रहा हूँ, है ना। तो आपके लिए भी अच्छा है अगर रेफरेंस से क्वेश्चन आ जाता है डायरेक्टली, जैसे पिछली बार ही अभी हमने देखा, तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं जी हमारे periodicity को। देखो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लासीफाई करेंगे आपके पीरियोडिक ट्रेंड्स को। ओके, अब ये क्लासीफाई होता है सर दो टर्म्स में, है ना। एक पीरियोडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स, है ना, जो आपके एलिमेंट्स हैं, जो आपको अभी नया पीरियोडिक टेबल दिख रहा है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जिसको कहते हैं हम, है ना, वो कैसे बना, वो क्यों बना, वो कब बना, है ना, उसमें क्या-क्या चीज़ें पॉसिबल थी, है ना, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, है ना। और इसमें हम डिस्कस करेंगे valence electronic configuration. Okay, elements की वैलेंस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को कैसे पहचानना है, बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे और पूरे सारे कॉन्सेप्ट्स को क्या करेंगे, अच्छे से हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, ठीक है, फिर हम क्या डिस्कस करेंगे, फिर हम डिस्कस करेंगे एटॉमिक पैरामीटर्स। अब एटॉमिक पैरामीटर्स क्या है सर? यस, आपने सुन रखा होगा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, है ना, ये डिस्कस करने वाले हैं। आपने सुन रखा होगा एटॉमिक रेडिया, ये डिस्कस करने वाले हैं। आपने सुन रखा होगा आयोनाइजेशन एनर्जी, ये डिस्कस करने वाले हैं। आपने सुन रखा होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये डिस्कस करने वाले हैं। यस, और एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी, ठीक है। तो दो ई ए हैं आपके, enthalpy of atomization as well as electron affinity. ये सारे पॉइंट्स को हम किस में डिस्कस करेंगे, एटॉमिक पैरामीटर्स में डिस्कस करेंगे। और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है आपके पूरे पीरियोडिक चैप्टर में, क्योंकि सवाल इसी से बनते हैं और सवाल इसी से पिछली बारी भी बने हैं, है ना, जो इस बारी का एग्जाम हुआ है, ठीक है। और ऑकरेंस देखेंगे, है ना, कौन सा एलिमेंट कैसे रहता है, उसकी ऑकरेंस कैसी होती है, ये सारी बातें करेंगे, है ना। फिर बात करेंगे मेटालिक कैरेक्टर्स के बारे में, है ना। अलग-अलग एलिमेंट्स मिलते हैं, अलग-अलग ब्लॉक्स मिलते हैं, अलग-अलग ग्रुप्स मिलते हैं, उनकी क्लासिफिकेशन देखेंगे based upon their metallic character, है ना, ठीक है। तो यह है पहला classification, classification based on periodic properties of elements. और दूसरे हिस्से में, दूसरे क्लासिफिकेशन में हम बात करेंगे regarding periodic characteristics of compounds. Okay, जो आपके एलिमेंट्स के कंपाउंड्स पॉसिबल हैं, मेनली उनके ऑक्साइड्स के लो, हाइड्राइड्स के लो, एक जनरलाइज्ड वे में हम क्या करेंगे, ये सारी बातें करेंगे। उसमें हम बात करेंगे उनके कोऑर्डिनेशन नंबर्स की, बॉन्ड एंथैल्पी एंड ट्रेंड्स की, बाइनरी कंपाउंड्स की, wider aspects. Okay, I think ये थोड़ा सा आपको दिक्कत दे सकता है तो मैं थोड़ा सा छुप जाता हूँ, है ना, ठीक है। वाइडर एस्पेक्ट्स ऑफ periodicity, है ना, ऐसे वाले पॉइंट्स आपको दूसरे चैप्टर में हेल्प करने वाले हैं, है ना। और I think ये नहीं दिख पा रहा होगा आपको, yes, anomalous nature of first members of each group. Okay, ये सारी चीज़ें पढ़ लोगे तो आपको सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनमें ये मदद हमेशा से ही करते रहेगा।
ओके, और सबसे ज़्यादा ये हेल्प करने वाला है आपके मेन ग्रुप में, है ना। मेन ग्रुप देखा होगा आपने <laughs> कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, थोड़े सा अटपटे थे, है ना। जो रेगुलर क्वेश्चन थे उससे हटकर उसने इस बारी क्वेश्चन पूछा था। ओके, यस, तो ये हेल्प करेगा आपको, ठीक है। ये मेनली पॉइंट हेल्प करेंगे आपको दूसरे कॉन्सेप्ट्स को समझने में। कोऑर्डिनेशन ले लो, है ना, ओएमसी ले लो, मेन ग्रुप ले लो, सभी में हेल्प करेंगे ये कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। तो ये हम बातें करने वाले हैं। चलिए जी, तो यस, ये सारी बातें हम कवर करते आगे बढ़ने वाले हैं। अब सबसे पहले अगर आप देखेंगे, हम शुरू करेंगे यहाँ पर। ओके, कंप्लीट होगा क्या यू यूट्यूब पर? यस निखिल, कंप्लीट करेंगे। Okay, don't worry about that, ये पूरा हंड्रेड परसेंट हम कंप्लीट करेंगे। Okay, good morning Guruji from Maharashtra Nagpur. चलिए Yadav ji, very good morning to you also and lots of love from Maharashtra also. ठीक है, कांचन कह रहे हैं good morning sir, very good morning Kanchan. Yadav, you are one of the best educator in India. Thank you Yadav, thank you for this compliment. Lustrous as moon, अच्छा ये तो बहुत बढ़िया नाम रखा है आपने। वेरी गुड मॉर्निंग लस्ट्रस, है ना, बिल्कुल जो <laughs> मेटालिक नेचर शो करते हैं, एकदम लस्ट्रस शाइन होती है, है ना। अगर आप वो बोल देते तो और अच्छा होता। ओके, भक्ति कोतिम्ब्रे कह रहे हैं कॉम्प्लिकेटेड था। कॉम्प्लिकेटेड नहीं था, बस वही है कि चार अलग अलग कॉन्सेप्ट्स को आपको देखना पड़ा एक क्वेश्चन के रूप में, तो वो दिक्कत दे रहा था बस, है ना। और ऊपर से ऐसा होता है कि टाइम की लिमिट जब चलती है तो सीधा क्वेश्चन भी आपको टेढ़ा लगने लगता है। ओके, कोई बात नहीं। और Bireshwar Das, good morning, very good morning Bireshwar, कैसे हैं आप? ओके, मीनल जी भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। Very good morning sir, very good morning Meenal ji, कैसे हैं आप? Maithili Y, good morning sir, how are you? मैं बहुत बढ़िया हूँ मैथिली जी, आप कैसे हैं बताइए। And very good morning to you as well. Kulsuma Bhatt, good morning sir from Kashmir. अरे बहुत अच्छी बात है। Yes, a very good morning Kulsuma Bhatt. Fine sir, nice to see you here. Yes, आपको भी देख के बहुत अच्छा लगा Meenal ji. Sonam, good morning sir, very good morning. ठीक है, निखिल यादव कह रहे हैं गुरुजी प्रणाम। प्रणाम निखिल, प्रणाम। ठीक है, तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं guys. Okay, let's start the session. अब देखो, आज हम बहुत सिंपल बातें करने वाले हैं। ओके, हम सबसे सिंपल बात करेंगे आज। हम देखेंगे एक कहानी, है ना।
एक कहानी है जो सबको सुनानी है, जलने वाली को भी तो रूह भी जलानी है, ठीक है। ये वाली बात नहीं होने वाली है, है ना। हम बात करेंगे कि कैसे शुरू हुई आपके पीरियोडिक टेबल को बनाने की होड़, है ना। यस, क्या कहानी रही होगी जो आपका पीरियोडिक टेबल अभी आपको सामने दिखता है, है ना, कैसे बना होगा, कौन-कौन महान लोग थे जिन्होंने इस पीरियोडिक टेबल बनने में अपना एक महत्वपूर्ण योगदान दिया है, है ना। ये सारी बातें करेंगे, है ना। तो बहुत बेसिक से शुरू करने वाला हूँ और यही सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत सारी हाई लेवल चीज़ें हम सोच लेते हैं और होता तो कुछ नहीं है हमें एग्ज़ाम में, है ना। ये आपने एक्सपीरियंस किया होगा खुद इस एग्ज़ाम में, है ना। बहुत सारे हाई लेवल के टॉपिक आपने पढ़ लिया होगा, है ना, और क्वेश्चन जब करने जा रहे हैं तो कर नहीं पा रहे। ये ऐसा होता है because of lack of basicity, है ना। बेसिक्स फंडामेंटल्स आपके अगर स्ट्रांग नहीं है तो ये दिक्कत आती है, है ना। तो कोई बात नहीं, ठीक है, एकदम बेसिक से शुरू करेंगे, बड़े आराम से मज़े से पढ़ते जाएंगे। कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी डाउट आता है तो आप पूछ सकते हो। सर मैं टी मेन ग्रुप पढ़ रहा हूँ। अच्छा, आप मेन ग्रुप पढ़ रहे हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है। Good morning sir, Hemlata Varanasi. अब वेरी गुड मॉर्निंग हेमलता जी, कैसे हैं आप? चलिए जी, बहुत अच्छी बात है, आपको स, आप सबसे मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारे periodicity को, है ना। एकदम मज़ेदार periodicity पढ़ने वाले हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होने वाली है गाइस, ठीक है। पी ब्लॉक भी पढ़ा दो, आपसे पढ़ना है। ओके, यस, मेन ग्रुप की बात कर रहे हैं I think. Yes, main group भी हम करेंगे, okay, no worries. Main group पढ़ेंगे, उसमें एस ब्लॉक देखेंगे, पी ब्लॉक देखेंगे, ये सारी बात करेंगे। सर बीच में ऐड कैसे आया? अच्छा, ये तो मुझे पता नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं, बट कोई बात नहीं। चलिए जी, शुरू करते हैं आपकी periodicity को। आज सबसे पहले हम बात करेंगे रिगार्डिंग पीरियोडिक टेबल, है ना। जो अब आप सामने पीरियोडिक टेबल देखते हो, पता नहीं आपने कितनी बार देख रखा है पीरियोडिक टेबल को। मुझे तो लगता है अपने चेहरे से ज़्यादा अब आप पीरियोडिक टेबल ही देख रहे हो, है ना। तो अब उस पीरियोडिक टेबल को जो हम बार बार देखते हैं, बार बार यूज़ करते हैं, जो एक कॉम्पैक्ट साइज़ में है ना, ढेर सारी इन्फॉर्मेशन देता है आपको, उसके बारे में हमें जानना है, है ना। क्या कहानी रही होगी उसके पीछे कि वो अभी ऐसा जो दिख रहा है, है ना, वो क्यों बना ऐसा, कैसे बना ऐसा, ओके, ये सारी बातें करनी है। चलो देखो, हम आज बात करने वाले हैं regarding development of periodic table. Okay, उससे पहले मुझे बस एक सेकंड देना, I think I need to adjust some things.
यस, थोड़ा सा वो जो पेन की निब साइज़ है, है ना, उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देते हैं। ठीक है, चलिए हो गया, है ना। अब हम बात करेंगे regarding development of periodic table. Okay, development of periodic table, है ना, ये बहुत मज़ेदार किस्सा होने वाला है, मज़ेदार कहानी होने वाली है, है ना। देखेंगे कि कैसे कैसे कौन-कौन लोगों ने अपना योगदान दिया है, है ना। यस, अब इसमें कौन-कौन आते हैं सर, है ना। डेवलपमेंट ऑफ पीरियोडिक टेबल, कैसे डेवलप हुआ आपका पीरियोडिक टेबल। सबसे पहले तो यहाँ पर आते हैं डॉबरनियर, डॉबरनियर, और उन्होंने कहा कि जो उन्होंने क्लासिफिकेशन दिया उनको उन्होंने कहा ट्रायड्स, है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डॉबरनियर ट्रायड्स की, फिर हम बात करेंगे रिगार्डिंग न्यूलैंड्स, ठीक है। न्यूलैंड्स नाम के एक भाई साहब थे, उन्होंने अपना ऑक्टेव नाम का लॉ दिया, है ना। इसको हम कहते हैं Newlands law of octet. Okay, इसके बारे में हम बात करेंगे। फिर आते हैं आपके लोथर मेयर भाई साहब, है ना, उसकी क्लासिफिकेशन कैसी थी इसके बारे में जानेंगे। और ये नाम तो आपने डेफिनेटली सुन रखा होगा, है ना, अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ रखी है, वो जो भी बंदा केमिस्ट्री पढ़ता है उसको ये नाम पता ही होगा, है ना। क्या है नाम सर ये? डिमिट्री मेंडलीव, है ना। इन चार लोगों ने जो योगदान दिया है, उनकी जो कंट्रीब्यूशन रही है वो हम बयां नहीं कर सकते, है ना, वो शब्दों में हम बयां नहीं कर सकते। तो इसलिए this is very important to discuss their contribution, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं रिगार्डिंग डॉबरनियर, है ना। आज हम बात करेंगे रिगार्डिंग डॉबरनियर ट्रायड्स। कैसे आए सर ये ट्रायड्स, क्या है सर ये ट्रायड्स, क्यों है सर ये ट्रायड्स, ये सारी बात हम जानने वाले हैं। तो देखो डॉबरनियर ने क्या किया, है ना। डॉबरनियर एक समझदार साइंटिस्ट था, उसने क्या किया, उसने तीन एलिमेंट्स को ले लिया और तीन एलिमेंट्स को लेकर उसने अपने ट्रायड्स बना दिए। ऐसा एक उसने क्या किया, क्लासिफिकेशन किया। मान लो ए बी सी आपके एलिमेंट्स हैं और उसने क्या किया, ए बी सी को इस तरीके से अरेंज कर दिया, उसको कहा ट्रायड, ठीक है। इसको उसने क्या कहा, ट्रायड कहा, यानी तीन एलिमेंट से जो एक ग्रुप बन रहा है उसको हम कहते हैं ट्रायड। ओके, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। और क्या चीज़ें बताई हैं सर? यस, और उन्होंने एक और यहाँ पर लिंक बैठाया, एक और कनेक्शन लगाया कि जो आपका ये एलिमेंट बीच वाला है जिसको मैंने बी लिख दिया है, है ना, इस एलिमेंट की अगर मैं एटॉमिक वेट की बात करूँ, है ना, उस समय सारे जो साइंटिस्ट थे बस एटॉमिक एटॉमिक वेट को ही अपना फंक्शन बनाकर सारे एलिमेंट्स की क्लासिफिकेशन कर रहे थे। ओके, ठीक है, एटॉमिक वेट को क्या कहा सर, जो बी की एटॉमिक वेट है, एटॉमिक वेट ऑफ बी, उन्होंने कहा कि ए और सी की ये एवरेज होने वाली है। ये था उनका सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, महत्वपूर्ण योगदान। ओके, जैसे कि आप एग्जाम्पल ले सकते हो आपके डॉबरनियर ट्राइड्स के lithium, sodium and potassium. This is one of your Dobereiner triads, है ना। अब लिथियम के एटॉमिक वेट की अगर मैं बात करूं तो सेवन आ जाती है, पोटेशियम की अगर मैं बात करूं तो थर्टी नाइन आ जाती है। अब देखो सोडियम की बात करते हैं, पहले तो देखेंगे डॉबरनियर ट्राइड्स क्या सेटिस्फाई करते हैं, जो हमने अभी तक सोडियम के एटॉमिक वेट देख रखी है वो मैच होती है या फिर नहीं, ये चीज़ हम देखने वाले हैं। तो देखो atomic weight, atomic weight of sodium, okay, कितनी आ जाएगी? यस, ये रहेगा ए और सी का एवरेज, यानी लिथियम को ले लो, ए है मेरा लिथियम, पोटेशियम क्या है सर मेरा सी है, डिवाइडेड बाय टू कर दो। अब इनके एटॉमिक वेट कितने हैं, seven plus thirty nine divided by two, है ना। ये कितने हो गए, ये हो गए ऑलमोस्ट आपके forty six, forty six divided by two, यानी ये आ जाएगी लगभग ट्वेंटी थ्री। और हमने देख रखा है आपकी जो सोडियम है उसका जो एक्चुअल एटॉमिक वेट होता है ये भी आपका ट्वेंटी थ्री ही होता है। तो ये एक बहुत बड़ी सक्सेस मानी जाएगी दोस्तों, है ना। उस टाइम में ऐसी बातें प्रेडिक्ट करना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस गेन कर लेती हैं। ओके, यस, तो ये थे डॉबरनियर ट्राइड्स। उन्होंने क्या कहा फिर से बता देता हूँ। उन्होंने तीन एलिमेंट लिए, उनका एक ग्रुप बना दिया, और जो बीच वाला एलिमेंट था उसका एटॉमिक वेट उन्होंने कहा कि जो, अ, एक्सट्रीम एंड्स पे जो एलिमेंट्स हैं उसका एटॉमिक वेट का एवरेज रहेगा। जैसे हमने एग्जांपल देखा है lithium, sodium and potassium. Okay, चलिए ये तो बहुत अच्छी बात है सर। फिर अभी हम जो पीरियोडिक टेबल देखते हैं तो उसमें हम ऐसे क्यों ट्रायड्स में क्लासिफिकेशन क्यों नहीं देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर डॉबरनियर ट्रायड्स के कुछ ना कुछ डीमेरिट्स थे, है ना। ऐसा नहीं कि जो स्टार्टिंग में कर रहे हो आप उसमें हमेशा से सक्सेसफुल होंगे, है ना। कभी कभार ऐसा होता है कि मान लो आप ही किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, csir net की, एम एच सेट, जो भी आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना है, पहली बार कर रहे हैं, तो वो एक गाइडेंस मिसिंग होती है, है ना। तो फिर एक बार गलती होती है, एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता किसी कारणवश, तो फिर आप क्या करते हो, इस गलती को आइडेंटिफाई करते हो, है ना। इस गलती को आइडेंटिफाई करके उसको रेक्टिफाई करते हो। यस, ऐसे ही तो करके आपको जो मॉडल है, जो आपकी प्रिपरेशन है, वो परफेक्ट बनती जाती है। ओके, तो इसी तरीके से डॉबरनियर ट्राइड्स में भी कुछ ना कुछ खामियां रही होंगी। अब क्या है सर वो खामियां? Yes, what are those mistakes that has been done by Dobereiner. जैसे कि यहाँ पर देखो, मान लीजिए मैं यहाँ पर एग्जांपल लेता हूँ आपके क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। अब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में तो हम इसी सीक्वेंस में देखते हैं ये एलिमेंट्स को, है ना। अब देखो क्लोरीन का एटॉमिक वेट कितना आ जाता है, 35.5, है ना। आयोडीन का कितना आ जाता है, 127। अब चलो ब्रोमीन का वेट चेक करते हैं। एक डॉबरनेयर ट्रायड्स का एक्सपेरिमेंट करते हैं और दूसरा इसका एक्चुअल वेट देखते हैं। इन दोनों चीज़ों से मुझे पता चल जाएगा कि क्या चीज़ें हो रही हैं। ओके, ठीक है, चलिए जी देखते हैं यहाँ पर क्या होगा, है ना। Atomic weight of bromine is equal to atomic weight of chlorine plus iodine divided by 2। इसका एवरेज निकालना है, दैट इज 35.5 प्लस 127 डिवाइडेड बाय 2। ओके, अब ये लगभग लगभग अगर आप, अगर आप देखेंगे ये 81 के आसपास आ जाता है ये वैल्यू, 81.5 आई गेस। ओके, यस, तो ये है डॉबरनेयर ट्राइड्स वाली एक्सपेरिमेंट की वैल्यू से। बट एक्चुअल वैल्यू कितनी है ब्रोमीन की, है ना, एक्चुअल वैल्यू कितनी है ब्रोमीन की सर, ये तो हमने डॉबरनेयर ट्राइड्स के फॉर्मूला से हमने ये सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट से लगा दी है, बट एक्चुअल वेट अगर आप देखेंगे ये आ जाती है 80। चलिए ठीक है, अच्छी बात है, क्लोज तो है, है ना, यस एक्सेप्टेबल है। चलो ये था पहला ट्रायड। चलो दूसरा ट्रायड लेते हैं, है ना। अब ऐसी थ्योरीज जब निकल के आती हैं, सारे दूसरे साइंटिस्ट क्या करते हैं, इसको गलत होने तक प्रूव करने की कोशिश करते हैं, है ना, इस एंड तक, इस एक्सट्रीम तक चले जाते हैं कि ये गलत प्रूफ होकर ही रहे। ओके, ठीक है, देखो अब एक, एक और एग्जांपल लेता हूँ। जैसे मेरे पास है फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन। अब ये भी तो ऐसी सीक्वेंस में मिलते हैं हमारे मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, तो चलिए अच्छी बात है। ओके, चलिए अच्छी बात है। तो इनमें अगर आप देखेंगे, चलो अब देखते हैं यहाँ पर क्या होगा, है ना। फ्लोरीन के एटॉमिक वेट कितनी आ जाती है, 19, ब्रोमीन के एटॉमिक वेट कितनी आ जाती है, 80। अब चलो इसकी फाइंड करते हैं, है ना। फिर से डॉबरनेयर वाला कॉन्सेप्ट उठाते हैं, atomic weight of chlorine find करते हैं। फ्लोरीन और ब्रोमीन का ये एवरेज होना चाहिए, है ना। 19 प्लस 80 कितना आ जाएगा, डिवाइडेड बाय 2 करने से 49.5 आ जाएगा। बट यहाँ पर कितनी लिखी है सर, एक्सपेरिमेंट्स जो हमने किए हैं, ढेर सारे एक्सपेरिमेंट्स मैंने तो नहीं किए बट जो साइंटिस्ट ने कर रखे हैं उसके अनुसार अगर आप देखेंगे जो उन्होंने वैल्यू बताई है वो आ जाती है 35.5, है ना। अब देखो ये 81.5 और ये 80, चलो ठीक है सर, आसपास ही तो है, मान लेते हैं, इतना प्रयास किया तो ठीक है, एक्सेप्ट कर सकते हैं। बट अब ये दूसरे एग्जाम्पल में देख लो, fluorine, bromine, chlorine sequence wise ही लिखा है मैंने आपके एलिमेंट्स को, ऐसा नहीं कि ऊपर नीचे कर दिया है। फिर भी अगर आप देखेंगे जो फ्लोरीन है, जो ब्रोमीन है, इनके जो एवरेज एटॉमिक वेट आ जाते हैं उसका आ रहा है 49.5, बट यहाँ पर कितना है, 35.5 है। ये तो दिक्कत वाली बात हो गई है ना। यस, तो यहाँ पर आपके डॉबरनेयर भाई साहब चूक गए। उन्होंने एक्सपेरिमेंट प्रेडिक्ट तो किया है ना, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट बनाया और उसको प्रेडिक्ट किया कि इस तरीके से मैं बीच वाले एलिमेंट का एटॉमिक वेट निकाल सकता हूँ। बट क्या हुआ सर, फेल हो गए, है ना। फेल तो नहीं कह सकते बट एक उनका अटेम्प्ट फेल हो गया, है ना। जैसे आई थिंक एडिसन ने कहा है, जब भी मैं हज़ार बार फेल होता हूँ तो ऐसा नहीं कि मेरे आ, वो अनसक्सेसफुल होने का कारण है, मुझे हज़ार वेज मिल गए हैं कि मेरा जो एक आइडिया है वो वर्क नहीं करेगा, है ना। ऐसा कुछ तो उन्होंने इंग्लिश में एक स्टेटमेंट दिया है। तो इसी तरीके से डॉबरनियर भी यहाँ पर फेल हो गए। चलिए जी, अच्छी बात है, ठीक है। Failures are part of your success, ऐसा भी हम कह सकते हैं, है ना। तो इनके जो नाकामी भी रही है इससे भी हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं गाइस, ठीक है। बस केमिस्ट्री नहीं सीखना है हमें, केमिस्ट्री तो हम सीख लेंगे, है ना। आपका हमारा IFAS का साथ है तो फिर आप केमिस्ट्री भी सीख लोगे। बट ये जो सीख मिलती है, failures are part of your success. मान लीजिए अभी का जो आपका एग्ज़ाम गया वो थोड़ा सा यस गड़बड़ा गया है, है ना, अच्छा नहीं गया, कोई बात नहीं, ठीक है। एक बार गलती हो जाती है, एक बार कोई ना कोई दिक्कत आ गई होगी, एक्सटर्नल वॉइस आ रही है, ठीक है, एक सेकंड देना मुझे, okay, just give me a second guys. Okay, अब बताइए क्या अब मेरी वॉइस क्लियर है? Yes, am I perfectly audible to you now? चलिए जी, बहुत अच्छी बात है, ओके ठीक है, चलिए ग्रेट, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं गाइस। अब ये रही बात आपके डॉबरनियर के डीमेरिट की। अब इसी से यहाँ पर कुछ प्रेरणा ली आपके न्यूलैंड ने। अब उसको लगा कि तीन नंबर जो नंबर लिया था डॉबरनियर ने, चलिए बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया गाइस, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, है ना। डॉबरनियर ने ट्रायड्स बनाया, अब ये थोड़ा सा अनसक्सेसफुल मॉडल रहा है, है ना। तो फिर आगे आते हैं आपके न्यूलैंड, है ना। अब न्यूलैंड ने क्या सोचा, अब डॉबरनियर ने तीन एलिमेंट्स को लेकर यहाँ पर अपने ट्रायड्स बनाए थे। मैं क्या करता हूँ, मैं तीन नंबर को लूँगा ही नहीं, क्योंकि ये अनसक्सेसफुल रहा है, क्या पता मेरे लिए भी ये अनलक्की हो, है ना, हो सकता है। जब भी ऐसा कुछ होता है, जैसे बीच रास्ते में से अगर बिल्ली चली जाती है तो कहते हैं कि नहीं जाना चाहिए, है ना। तो वैसे ही अब न्यूलैंड ने क्या किया, है ना, अब पिक्चर में आते हैं न्यूलैंड। उन्होंने कहा कि ये जो तीन नंबर है ये अनलक्की रहा है डॉबरनियर के लिए, क्या पता मेरे लिए भी अनलक्की हो, इसीलिए मैं तीन नंबर के पास जाऊंगा ही नहीं सर। इसमें मैं ऐड कर देता हूँ पाँच, जो मेरा लक्की नंबर है, और ये बन जाता है आठ। ओके, तो उन्होंने न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव दिया। Okay, Newlands law of octave दिया।
अब ये क्या है सर, ये क्या चीज़ है? तो देखो ऐसा है कि जो आपका न्यूलैंड है, न्यूलैंड भाई साहब हैं, उनको थोड़ा बहुत गाने का भी शौक था, है ना। वो दिन ब दिन यहाँ पर क्या करते थे, केमिस्ट्री में रिसर्च करते थे, साथ ही साथ थोड़ा बहुत रियाज भी क्या करते थे, प्रैक्टिस करते थे अपनी संगीत का, है ना। जब वो क्या करते थे, प्रैक्टिस कर रहे थे, उन्होंने कहा सा, यस, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा सा। इसको मैं थोड़ा सा आगे ही ले लेता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उन्होंने कहा सा, है ना, उन्होंने कहा रे, उन्होंने कहा गा, उन्होंने कहा माँ, उन्होंने कहा प, ध और नी, है ना। ऐसे ही तो प्रिया रियाज किया जाता है, प्रैक्टिस किया जाता है। जो भी आप संगीतकार हो आपको पता चल जाएगा, है ना। सा रे गा मा प ध नी, है ना, यहाँ पर ख़त्म होती है। फिर से हम क्या करते हैं, सात सुर, या फिर फिर से आ जाते हैं आपके पहले सुर में। ओके, यस, सा रे गा मा पा। रेनू कह रहे हैं कि सर वीडियो क्लियर नहीं है। अच्छा, क्या ये सभी को दिक्कत आ रही है? एक बार मुझे बता दो। यस, क्या ये दिक्कत सभी को आ रही है या फिर ओके, मैं अपनी तरफ से तो चेक कर रहा हूँ कि कोई कमी ना रह गई हो यहाँ से। यस, बताइए क्या दिक्कत है। यस, नीचा जी ने आई थिंक उसका सोल्यूशन भी दे दिया है। चेंज कॉन्फ़िगरेशन टू 240, 360 कर लो ना, तो 720 ना तो 480, 360 सबसे बढ़िया रहेगा, है ना। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो देखो गाइस, वापस आ जाओ कॉन्सेप्ट में, है ना। मैंने बताया डॉबरनेयर ट्रायड्स फेल हो गया, फिर यहाँ पर 3 नंबर अनलकी रहा, ऐसा लगा आपके न्यूलैंड को। और ऐसा है कि वो थोड़ा बहुत रियाज भी करते थे, संगीत की प्रैक्टिस करते थे। उन्होंने कहा सा रे ग म प ध नी, है ना। अब मेरा लक्की नंबर 5 है तो मैं 3 में 5 ऐड कर देता हूँ, ये बन जाएगा 8 सर। और मैं प्रैक्टिस भी करता हूँ, सा रे गा मा प कहता हूँ, ध कहता हूँ, नी कहता हूँ, इससे क्या हो रही है, 7 सुर निकल रहे हैं सर, है ना। तो फिर वापस से आ जाओ तो ये क्या हो जाएगा, ये फिर से 8th सुर हो जाएगा। इसी तरीके से उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी अपनी क्लासिफिकेशन को सुरों में बदल दिया, है ना। जैसे यहाँ पर देखो, लिथियम कहा उन्होंने, यहाँ पर beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. इस तरीके से एटॉमिक वेट जैसे इंक्रीज हो रहा है उसी तरह से उन्होंने क्या किया, क्लासीफाई किया, है ना। अब फ्लोरीन के बाद फिर से यहाँ पर उन्होंने लिख दिया सोडियम, है ना। फिर आया magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, potassium, gallium, sorry calcium, okay.
इस तरीके से उन्होंने क्या किया, इस तरीके से उन्होंने अपने सात सुरों को यूज़ करके यहाँ पर आपके एलिमेंट्स को भी क्लासीफाई करना चाहा। तो देख सकते हैं प्रेरणा हम कहीं से भी ले सकते हैं, है ना। क्या पता डॉबरनेयर क्रिकेट खेलता हो और क्रिकेट में तीन स्टंप्स रहते हैं, इसलिए उसने अपने ट्रायड बना दिए, ऐसा भी तो हो सकता है। कहीं से भी आ जाते हैं साइंटिस्ट को आइडिया, आपको पता भी नहीं चलेगा, है ना। तो आपको कभी कभार ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्री देखना चाहिए जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे साइंटिस्टों ने इंस्पिरेशन ली है, आइडियाज़ जैसे उनको आए हैं, या फिर आप कह सकते हो कि कभी कभार कुछ करने और जा रहे हैं और कुछ हो जाता है, उससे उनका नाम फेमस हो जाता है, है ना। तो अल्टीमेटली सारे चीज़ों में एक ही कॉन्सेप्ट, वो है क्या है, कांस्टेंट रहता है, वो है प्रयास, है ना, वो है अटेम्प्ट करना, वो है ट्राई करते रहना। ओके, तो आपको भी चीज़ों को ट्राई करते रहना है। ओके, ठीक है। तो देखो lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, इस तरीके से उन्होंने जैसे सात सुर होते हैं, one two three four five six seven, है ना। फिर से क्या होता है, फिर से हम आ जाते हैं यहाँ पर। तो इसी तरीके से अब यहाँ पर उन्होंने क्या कहा, उन्होंने इस तरीके से क्लासीफाई कर दिया आपके एलिमेंट्स को, और उन्होंने कहा कि जो भी आपके एलिमेंट आप उठा लो, जो भी आपका मन मर्जी करे, है ना। मान लीजिए मैं बोरॉन ले लेता हूँ, है ना, यस। अब बोरॉन से जो नेक्स्ट एग्जैक्ट एट्थ एलिमेंट आएगा वो क्या करेगा, बोरॉन की तरह ही similar physical as well as chemical properties show करेगा। ये कह दी उन्होंने बात, है ना, संगीत से क्या किया, इंस्पिरेशन लेकर। तो चलो देख लेते हैं। अब बोरॉन को मान लीजिए मैं पहला अटेम्प्ट, पहला एलिमेंट कंसिडर करके चलता हूँ, तो ये आया दूसरा एलिमेंट, तीसरा element, fourth, fifth, sixth, seventh, और ये आ गया सर आपका एट्थ एलिमेंट। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है। अब देखो बोरॉन, एल्यूमिनियम, हम जो आपका मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है उसको क्या करते हैं, ग्रुप थर्टीन में क्लासीफाई करते हैं, और दोनों की क्या रहती है, almost same physical as well as chemical property रहती है, है ना। तो उस ज़माने में जो भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसी तरीके से उनको क्लासीफाई कर दिया। ओके, यस। और एक एग्जांपल लेते हैं, चाहो चलो बेरिलियम ले लेता हूँ, या फिर मैं ऐसा कर सकता हूँ कि नाइट्रोजन ले लेते हैं, चलो नाइट्रोजन ले लेते हैं। ओके, ये प्लांट्स के लिए भी अच्छा रहता है। तो देखो one two three four five six seven, और ये आ गया जी आपका एट्थ एलिमेंट नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन के नीचे फॉस्फोरस, जिनकी क्या रहती है, same physical as well as chemical properties रहती है। ये तो बहुत अच्छी बात है सर, यस, ये तो बहुत अच्छी बात है सर। तो इस तरीके से उन्होंने अपने ट्रायड्स के बजाय अब ऑक्टेव दे दिया और थोड़ा बहुत इनका चर्चा होने लगा, थोड़ी बहुत इनकी जो दूसरे साइंटिस्ट होते हैं उनकी थोड़ी सी इज्जत बढ़ गई है ना। जब कुछ अच्छा करके आते हो तो कैसे अपने दोस्तों के बीच में आप थोड़े से चौड़ में आ जाते हो, उसी तरीके से ये भी चौड़ में आ गए थे। अब सर क्या इनका सक्सेसफुल रहा मॉडल, है ना? सवाल तो अल्टीमेटली यही बनता है, क्या इनका मॉडल सक्सेसफुल था? अगर था तो अब हम मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में ये वाले कॉन्सेप्ट को क्यों नहीं देखते? यस, अब ऐसा हुआ, ठीक है, उस ज़माने में जो भी एलिमेंट्स प्रेजेंट थे उन्होंने उसको लिया, यस, उन्होंने उसको क्या किया, क्लासीफाई कर दिया, बट उन्होंने आगे की नहीं सोची, पहली गलती। यस, उन्होंने थोड़ा सा फ्यूचर की नहीं सोची। अब जनरली ऐसा कहते हैं कि फ्यूचर के बारे में सोचना गलत है, लिव इन द मोमेंट, है ना, बी इन द मोमेंट कहते हैं। क्या ये हमेशा से सच होता है, है ना? कभी कभार फ्यूचर की भी तो प्लानिंग करनी पड़ती है, है ना। मान लो आपका एग्ज़ाम कहीं और आ रहा है और आपको पता नहीं कि कहाँ आने वाला है, उसकी प्लानिंग नहीं की आपने, तो लास्ट समय में कैसे दिमाग की दही हो जाती है आपको पता होगा, है ना। इस बारी जैसे आपका हुआ है, कोई बात नहीं, तो थोड़ी सी फ्यूचर प्लानिंग भी ज़रूरत है, ये हमने सीखा है आपके न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेट से, है ना। बट इन्होंने गलती क्या की है सर, इन्होंने फ्यूचर की नहीं सोची, यही गलती है। यानी अभी जो एलिमेंट्स अनडिस्कवर्ड रहे हैं, जो हमें डिस्कवर करना बाकी थे, या फिर मैं ऐसा कह सकता हूँ जो सुपर हैवी एलिमेंट्स हमने खुद आर्टिफिशियली बनाए हैं, है ना, उन्होंने इसको कंसिडर ही नहीं किया। यस, उन्होंने उसको कंसिडर ही नहीं किया दोस्तों। बताओ ये सबसे बड़ी गलती मानी जाएगी क्या नहीं? यस और नो? यस, ये सबसे बड़ी गलती मानी जाएगी आपके न्यूलैंड की। उनका दिमाग थोड़ा सा संगीत में ही ज़्यादा चलने लगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। इसका डीमेरिट मैं कह सकता हूँ after discovering heavier elements, discovering कह लो या फिर हमने आर्टिफिशियली भी प्रिपेयर कर रखे हैं, ओके। पोस्ट यूरेनियम एलिमेंट्स जो अगर आप देखोगे वो ऑलमोस्ट सारे क्या हैं, आर्टिफिशियल ही हमने प्रिपेयर कर रखे हैं, जिनकी हाफ लाइफ बहुत कम होती है, ओके। ये सारी चीज़ें आपको एक दूसरे से कनेक्ट करनी चाहिए, इसी तरीके से आपको क्या बनता है, एक, एक नॉलेज बनती है सर, है ना। नहीं तो वो बस इंफॉर्मेशन बन के रह जाती है। आपने वो पोस्ट देखा होगा कि डॉट है ऐसे, और इस डॉट को हम क्या कहेंगे, इंफॉर्मेशन कहेंगे। बट वो जो आप डॉट्स को कनेक्ट करना शुरू करते हो, ये क्या बन जाती है, नॉलेज बन जाती है। तो जो भी आपके पास केमिस्ट्री की इंफॉर्मेशन आ रही है उसको आपको कनेक्ट करना है, लिंक करना है एक दूसरे के साथ, ताकि वो नॉलेज बन चुके सर। और knowledge is the ultimate power, है ना, ठीक है। After discovering heavier elements and noble gas, His law of octave is not satisfied, his law of octave is not satisfied. Okay, yes. तो बताइए क्या यहाँ तक की बातें क्लियर हैं? यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई समस्या है तो बता दीजिए। मिशन मंगल फिल्म, यस भक्ति जी सही कहा है ना। हालांकि मैंने तो मिशन मंगल फिल्म नहीं देख रखी है, बट मैंने उसकी थोड़ी बहुत ऐसी चीज़ें सुन रखी हैं, जैसे कि वो जो आई थिंक रोटी बना रही होती है या फिर ऐसी कुछ पूरी बना रही होती है, उससे कुछ आइडिया आता है उसको, है ना। मतलब करना चाहिए। Yes, chief of the god. Boron, aluminium, gallium, indium and thallium. Yes Mrityunjay सही बताया आपने, यही रहते हैं आपके ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट। दीपाली शर्मा कह रहे हैं nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. बहुत बढ़िया दीपाली जी, यस ठीक है। देखो मृत्युंजय कुछ कह रहे हैं, पर मेंडलीव बहुत पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था कि कुछ एलिमेंट्स अभी नहीं मिली पर बाद में डिस्कवर होगी, उनका प्रॉपर्टीज़ भी पहले से प्रेडिक्ट करके रखा था। हाँ ये भी बात सही है आपकी मृत्युंजय, यस। बट क्या हम सारी बातें मानते हैं? यस, हम कहते हैं कि कोर्स एनरोल कर लो आपका भला होगा, कोर्स एनरोल कर लो आपको भला होगा, है ना। बट क्या सारी बातें आप मानते हो, है ना? कुछ ना कुछ थोड़ी सी सेल्फ डाउट रहती है। तो वही चीज़ हुई होगी, वही दिक्कत आई होगी आपके न्यूलैंड के साथ, डॉबरनियर के साथ, है ना। जैसे धोनी की बात कर लो, हम कह रहे थे कि धोनी को और थोड़ा खेल लेना चाहिए था, है ना, बट उसने रिटायरमेंट ले ली, जो कि बहुत अफसोस वाली बात है, है ना। धन्यवाद सर। चलिए बीरेश्वर बहुत अच्छी बात है, भक्ति जी कह रहे हैं क्लियर सर, चलिए great. Oxygen, sulphur, selenium, tellurium and polonium, yes ये रहेंगे आपके ऑक्सीजन फैमिली। सर हम C N, N H, F L, M C, L M, T S, O G क्यों नहीं पढ़ते सर? देखो ऐसी बात है कि कुछ एलिमेंट क्या है, जैसे पोलो, पोलोनियम को ही ले लो, ठीक है। ऑक्सीजन फैमिली में क्या मिलता है? Selenium, tellurium and polonium. Polonium को हम क्या करते हैं, ड्रैगोस मॉलिक्यूल में कम पढ़ते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ भी कम पढ़ते हैं, उसके कंपाउंड्स भी कम पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये रेडियो एक्टिव रहता है, है ना। अब रेडियो एक्टिव है इसका मतलब क्या हम क्या सारी प्रॉपर्टी डिस्कस कर सकते हैं, उसको स्टडी कर सकते हैं, उस पर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। उसके लिए उस तरीके की फैसिलिटी चाहिए होगी, उस तरीके से उस आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा वैसी रिसर्च फैसिलिटी बनाने के लिए, जो सभी जगह अवेलेबल नहीं है, है ना। तो थोड़ी सी पीछे रह गई रिसर्च, बट धीरे धीरे वो भी अब साथ साथ में चलने वाली है। ओके, वीडियो ब्लर है, रिटर्न work. Okay, आपको रिटर्न वाली थोड़ी सी दिक्कत दे रही है। Yes, lustrous as moon, radioactive, yes, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली, ठीक है। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब चलिए अब बात करते हैं आपके थर्ड क्लासिफिकेशन या फिर थर्ड डेवलपमेंट में। इसमें आते हैं आपके लोथर मेयर, लोथर मेयर है ना। इसकी क्लासिफिकेशन कैसी है हम ये जानने वाले हैं दोस्तों। यस, चलिए अब लोथर मेयर की क्या खासियत थी सर, है ना। ये सारी चीज़ें मैथमेटिकली देखता था। यस, लोथर मेयर की क्या खासियत थी, जैसा जिसका नज़रिया होता है वैसे हम चीज़ों को देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पास एक नाइफ़ है, चाकू कहते हैं जिसको, वो है, है ना। अगर आप चोर के पास देते हो तो वो चोरी करने में इस्तेमाल करेगा, बट वही चाकू अगर आप शेफ़ को, खाना बनाने वाले को, आपकी मम्मी को देते हैं तो वो खाना बनाएंगे उससे, कहेंगे ये तो बहुत बढ़िया नाइफ़ है, इससे मैं आलू काटूंगी, प्याज काटूंगी, है ना। तो इसी तरीके से यहाँ पर क्या हुआ, लोथर मेयर की थोड़ी सी मैथमेटिकल, मैथमेटिकली देखता था वो चीज़ों को। तो इसने क्या किया सर, इसने एक प्लॉट को प्लॉट किया। क्या प्लॉट को प्लॉट किया सर, इसने लिया एटॉमिक वॉल्यूम। यस, इसने क्या लिया, एटॉमिक वॉल्यूम लिया सर, और इसको किससे प्लॉट कर दिया, आपके एटॉमिक वेट से प्लॉट कर दिया। इसने इसको एटॉमिक वेट से प्लॉट कर दिया। ओके, यस, बहुत बढ़िया निशा, बहुत बढ़िया। Atomic and atomic volume relation, बहुत बढ़िया। यस, तो देखो उसने एक प्लॉट किया, ऐसा दिखता है कुछ वो प्लॉट, और यहाँ पर आपको क्या मिलने लगे, इस प्रकार के कर्व मिलने लगे। अब इतने स्मूथ तो नहीं थे, बट वो एक्चुअल कैसे थे, बट वो एक्चुअली ऐसे थे, है ना, ऐसे दिखता था वो एक्चुअली। ओके, अब हम इसको समझने के लिए बस थोड़ा सा स्मूथ कर्व दिखा देते हैं। वाई एक्सिस पे आ जाएगा आपका एटॉमिक वॉल्यूम, एक्स एक्सिस पे आ जाएगा आपका एटॉमिक वेट। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है ये तो, ठीक है। अब सर प्लॉट को लेकर मैं करूँगी क्या आखिर, या फिर करूँगा क्या आखिर, है ना। तो इन्होंने ऐसा कहा कि जो आपके एलिमेंट्स सेम पोजीशन को ऑक्यूपाई करते हैं उनकी same physical as well as chemical properties आ जाएंगी। जैसे ये पहाड़ी को देख लो, है ना, ये पहाड़ी की आगे चोटी है ना, टॉप एंड, ओके, ये पहाड़ है और ये पहाड़ की चोटी, ओके, यहाँ पर आता है लिथियम, और यहाँ पर अगर आप देखोगे इस पहाड़ी की चोटी पे क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपको मिलता है आपका सोडियम, और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो इस पहाड़ी की चोटी पे आपको मिलता है पोटेशियम। तो देखो यहाँ पर मिल रहा है लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। हमें पता है अब ये कि ग्रुप वन एलिमेंट से बिलोंग करते हैं, इनकी सारी एलिमेंट्स की सेम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं, है ना। यस, तो इस तरीके से उन्होंने क्लासिफिकेशन दिया। तो थोड़ा सा लिख लेते हैं इसके रिगार्डिंग, क्या थी इनकी ऑब्जर्वेशन।
यस, क्या थी इनकी ऑब्जर्वेशन? इन्होंने कहा कि जो आपके एलिमेंट्स हैं, elements with similar position in graph shows similar properties. Okay, this shows similar properties. Okay, ये थी पहली बात। दूसरी बात क्या कही सर? यस, दूसरी बात जो दूसरी ऑब्जर्वेशन थी जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगती है according to this rule, this is alkali metal. ठीक है, उन्होंने क्या कहा, जो आपके अल्कली मेटल्स हैं विल ऑक्यूपाई। ओके, आप साथ भी साथ नोट्स भी बनाकर चल सकते हो, क्योंकि मैं इसीलिए तो पॉइंट्स लिखा रहा हूँ ताकि अगर आप नोट्स बना रहे हो तो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो, है ना। Alkali metals will occupy the top position of graph. Okay, this will occupy top position in graph. ठीक है, तो ये थी यहाँ पर बातें। ओके, तो ये थी आपके लोथर मेयर की क्लासिफिकेशन। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है, ये तो बात समझ में आ गई सर, बट हम क्यों अब आपके मॉडर्न पीरियोडिक टेबल को एक ग्राफ के रूप में क्यों नहीं देखते हैं, है ना। तो इसका मतलब भी इसके कुछ ना कुछ डीमेरिट्स रहे होंगे, नाकामयाबी रही होंगी। इसको हम देखते हैं कि क्या नाकामयाबी रही होगी यहाँ पर। देखो, इसके डीमेरिट्स की बात करते हैं। यस, सबसे पहले इसकी डीमेरिट ये थी कि इसने सारे एलिमेंट्स को क्लासीफाई नहीं किया, है ना। बस जन, चंद जो कुछ एलिमेंट प्रेजेंट थे और उसके बारे में उनको पता था, उसी एलिमेंट्स को उन्होंने क्या किया, in the form of graph present कर दिया। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, कुछ ऐसे शरारती एलिमेंट्स थे, कुछ ऐसे नटखट एलिमेंट्स थे जो क्या देते हैं, धोखा दे देते हैं, है ना। मान लो एटॉमिक वॉल्यूम कम है और एटॉमिक वेट बहुत ज़्यादा है, है ना। तो इस तरीके से थोड़ा सा इनबैलेंस हो गया उनके कर्व में और वो सारी चीज़ें प्रॉपरली ओबे नहीं करने लगी जो आपकी पीरियोडिक टेबल कहता है, है ना। तो इसीलिए इनका क्लासिफिकेशन हम मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के रूप में नहीं देखते हैं। तो फिर क्या हुआ होगा सर आगे? यस, क्या हुआ होगा आगे? चलो तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर आते हैं आपके सबसे फेमस भाई साहब, दैट इज डिमिट्री मेंडलीव। ये तो नाम आपने सुन रखा होगा, है ना, डिमिट्री मेंडलीव। ओके, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि जो आपकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, जो आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ है एलिमेंट की, this is a periodic function of atomic weight. Okay, लिखा देता हूं आपको, the physical properties and chemical properties of an element are periodic function of atomic weight, are periodic function of atomic weight. तो ये थी यहाँ पर चीज़ें। ओके, तो देखो उन्होंने क्या किया, उन्होंने आपके जो सारे पीरियोडिक, अ, एलिमेंट्स प्रेजेंट थे उस समय, उनको उन्होंने क्या किया, एट ग्रुप्स में क्लासीफाई कर दिया सर। और कितने पीरियड्स में, सेवन पीरियड्स में क्लासीफाई कर दिया। ओके, जैसे कि group number one, group number two, group number three, four, five, six, seven और यहाँ पर आता है आपका ज़ीरो ग्रुप, है ना। इस तरीके से क्लासीफाई कर दिया आपके एलिमेंट्स को सर। अब यही एलिमेंट, यही जो आपको पीरियोडिक टेबल मिलता है जो मेंडलीव ने बनाया है ना, जो मेंडलीव ने पीरियोडिक टेबल बनाया, इसी को हम क्या देखते हैं, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के रूप में देखते हैं। बस यहाँ पर थोड़ी बहुत चीज़ें हमने क्या कर दी हैं, चेंज कर दी हैं according to our priorities, according to our necessities. Okay, ठीक है सर, इसके डीमेरिट क्या रहे होंगे, है ना, यस डीमेरिट क्या रहे होंगे, बट इससे पहले तो हमें मेरिट्स के बारे में पढ़ना होगा। क्यों? क्योंकि यही सबसे कामयाब पीरियोडिक टेबल माना जाता है आपके पूरे जो अभी तक पीरियोडिक टेबल आए हैं, है ना। तो सबसे पहले तो हमारा मेरिट्स पढ़ना बनता है, है ना, मेरिट्स पढ़ना बनता है सर। इन्होंने क्या किया है ना, पहला मेरिट इन्होंने कहा कि जो आपकी 63 एलिमेंट्स प्रेजेंट थे उस समय, है ना, जो सारे के सारे 63 एलिमेंट्स थे, इन्होंने उनको क्या किया, प्रॉपरली अरेंज कर दिया, जो कि सबसे बड़ी कामयाबी मानी जा रही थी उस समय में, है ना, ये सबसे बड़ी बात थी उस ज़माने में। ओके, ठीक है, ये थी पहली मेरिट। दूसरी, दूसरी मेरिट, जैसे यहाँ पर मृत्युंजय ने कहा है ना, उन्होंने क्या किया, जो एलिमेंट्स को अभी तक हमने डिस्कवर नहीं किया था उस समय में, उसके लिए उन्होंने प्रॉपर एक जगह छोड़ दी। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आप, एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम, और यहाँ पर एक गैप छोड़ दिया और यहाँ पर आ गया इंडियम। इसको क्या कहा उन्होंने, इसको कहा एका एल्यूमिनियम। ध्यान दीजिएगा, ये सवाल कोई भी आपके competitive exam में पूछ सकता है, चाहे वो एम एस सेट से हो सकता है, यस, चाहे वो नेट से भी हो सकता है, कभी कभार ऐसे जनरल सवाल पूछ लेता है वो। Okay, aluminium, okay, this is known as eka aluminium. Okay, और आगे जाकर वो पीरियोडिक टेबल हमने फाइंड किया सर, जो था गैलियम। उन्होंने गैलियम के बारे में परफेक्ट उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, chemical properties को प्रॉपरली उसी समय में डिफाइन कर लिया था, जबकि हमने अभी तक उस एलिमेंट को फाइंड नहीं किया था। देखो ये उसकी सबसे बड़ी दूसरी कामयाबी मानी जाएगी, that is a very well known इंपॉर्टेंस पॉइंट। ओके, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप बात करते हो यहाँ पर आपके जर्मेनियम की, ठीक है, सिलिकॉन आएगा और सिलिकॉन के नीचे उन्होंने एक वैकेंसी छोड़ दी, इसको उन्होंने कहा एका सिलिकॉन, है ना, जो आगे जाकर यहाँ पर क्या निकला, जर्मेनियम निकला। ओके, जो आगे जाकर क्या निकला, जर्मेनियम निकला। ओके, ठीक है, तो ये थी इनकी मेरिट्स। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं डीमेरिट्स की। डीमेरिट्स क्या रहे होंगे सर, है ना, कुछ ना कुछ तो डीमेरिट्स ज़रूर रहे होंगे, तभी तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम डीमेरिट्स को पढ़ने जा रहे हैं, है ना। यस, सबसे था पहला कि पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, है ना, वो असफल थे हाइड्रोजन की पोजीशन को क्लासीफाई करने में, क्योंकि उस ज़माने में ऐसा हुआ कि जो आपका हाइड्रोजन है ना तो वो एक मेटल है, ना तो उसकी प्रॉपर्टीज़ आपकी अल्कली मेटल्स के साथ मैच कर रही थी। तो वो सबसे बड़ी दिक्कत आ गई कि हम इसको कहाँ पर ले चलें, है ना, इसको कहाँ पर किस पोजीशन पर रखें आपके हाइड्रोजन को। ओके, ये थी पहली दिक्कत। दूसरी दिक्कत क्या थी sir, no separate position for isotopes, no separate position for isotopes. जैसे कि आप हाइड्रोजन के आइसोटोप्स की बात करो, ये क्या आ जाएगा, ड्यूटेरियम, ये क्या आ जाएगा, ट्रिटियम आ जाएगा। इनके लिए कोई भी प्रॉपर स्पेस, प्रॉपर पोजीशन हमने नहीं दी थी उस समय, हमने नहीं दी इन द सेंस मेंडलीव ने नहीं दी सर। ओके, ठीक है, ये थी पहली दिक्कत, ये थी दूसरी दिक्कत। थर्ड प्रॉब्लम क्या थी, थर्ड डीमेरिट क्या था सर, आपका जो पीरियोडिक टेबल बना था डीमेरिट के साथ, उसकी दिक्कत क्या थी, ग्रुपिंग। ठीक है, कुछ एलिमेंट्स की क्या थी सर, उन्होंने ग्रुपिंग कर दी और उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ एक दूसरे के साथ मैच नहीं कर रही थी, फिर भी उन्होंने एक ग्रुप में ही उनको रख दिया। ये थी आपकी third demerit, grouping of dissimilar elements. ठीक है, और फोर्थ क्या है सर, इसका अपोजिट हुआ, जो सिमिलर एलिमेंट्स हैं यानी जो same physical as well as chemical properties show करते हैं, उनको उन्होंने अलग अलग रख दिया। ये थी इनकी fourth demerit. Okay, some similar elements, some similar elements were placed in different group, were placed in different group. Okay, तो यस, ये सारी चीज़ें हुई हैं अभी तक। ओके, ठीक है गाइस, बताइए कि यहाँ तक की सारी बातें क्लियर हैं। हालांकि हम बेसिक बातें डिस्कस कर रहे हैं अभी तक, but these are very much important.
ओके, एक बार बता दीजिए, एक बार कंफर्म कर दीजिए आपकी साइड से, क्या यहाँ तक की बातें क्लियर हैं या फिर कोई दिक्कत है, कोई डाउट है, कोई समस्या है, है ना। हालांकि यहाँ पर तो कोई डाउट नहीं आना चाहिए अभी तक जो अभी हमने डिस्कस किया है। सर सिंथेटिक एलिमेंट्स क्या होते हैं? जो हमने बनाई है, है ना, जो प्रॉपरली मैन मेड या फिर आर्टिफिशियली हमने सिंथेसाइज किए हैं, उसको हम कहते हैं सिंथेटिक एलिमेंट्स। ठीक है chief of the god. Sir two और थ्री आगे लिखते हैं या पीछे? अच्छा, आप इसकी बात कर रहे हो। कभी कभार यहाँ पर भी लिखते हैं, ओके, और कभी कभार यहाँ पर भी लिखते हैं। चाहो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, ये है आपका atomic mass. Okay, no sir अच्छी थी स्टोरी, चलिए बहुत अच्छी बात है, पूरी समझ आई, ठीक है। तो फिर हमारा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ऐसा क्यों नहीं दिखता सर? ठीक है, आगे जानते हैं। ओके, आगे जानते हैं। फिर एक साइंटिस्ट आते हैं, ठीक है, ये है बोनस पॉइंट, ठीक है, ये आते हैं हेनरी मूसले। ओके, इनकी कंट्रीब्यूशन क्या रही है ये बात हम जानते हैं। ये कुछ एक्सरेज पे एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे। उस ज़माने में ऐसा था कि एक्सपेरिमेंट एक्सरेज पे बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे थे। सारे जो साइंटिस्ट हैं बेसिकली क्या कर रहे थे, एक्सरेज पे ही फोकस कर रहे थे। ओके, यस, तो फिर ये क्या कर रहे थे, ये भी अपने एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, एक्सरेज पे एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू किया। और उस दौरान उन्होंने एक बात पहचानी, एक बात जानी कि जो आपके फ्रीक्वेंसी रहती है, है ना, हर एक एलिमेंट की अपनी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रहती है जिस पे वो वाइब्रेट करता है। इसको उन्होंने क्या कहा है, this is directly proportional to atomic number. Yes, पहली बार अब एटॉमिक नंबर को हमने पिक्चर में लिया है, हमने इस सीन में लिया है। यस, ये क्या है आपका एटॉमिक नंबर। इससे पहले हम क्या बात कर रहे थे, इससे पहले हम बात कर रहे थे एटॉमिक वेट की, यानी एटॉमिक मास की बात कर रहे थे। अब पहली बार इस पिक्चर में हेनरी मूसले के द्वारा यहाँ पर क्या किया गया, एक्सरेज का एक्सपेरिमेंट किया गया और उस दौरान उन्होंने ये बात जानी कि जो आपके एलिमेंट्स है उनकी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है, that is proportional to your Z value, that is atomic number. Okay, और ये क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ एलिमेंट्स, है ना, फ्रीक्वेंसी ऑफ एलिमेंट्स। तो उस दौरान यहाँ पर हम सारे साइंटिस्ट को एक आइडिया आया जो हमारे पीरियोडिक टेबल को क्लासीफाई करना चाहते थे, है ना। इससे बनता है आपका modern periodic law. Okay, modern periodic law ये क्या कहता है सर, जैसे मेंडलीव ने कहा कि मेरे जो एलिमेंट की फिजिकल प्रॉपर्टी है, जो मेरे एलिमेंट की केमिकल प्रॉपर्टी है, that is a periodic function of atomic weight. But हमारे इस मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ने कहा, मॉडर्न पीरियोडिक लॉ ने कहा कि जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, yes, the chemical and physical properties of an element are periodic function of atomic number. ठीक है, पहली बार पिक्चर में अब एटॉमिक नंबर को इंट्रोड्यूस किया था, ध्यान दीजिए मेरी बात। Okay, yes sir, in lanthanides and actinide thorium and uranium छोड़ के सिंथेटिक एलिमेंट है ना सर? ठीक है, लैंथेनाइड तो नहीं कह सकते, हाँ एक्टिनाइड में अगर आप देखोगे जो यूरेनियम है, जो थोरियम है, उसके अलावा जो भी एलिमेंट्स मिलते हैं जैसे आइंस्टाइनियम ले लो, है ना, कैलिफोर्नियम ले लो, ऐसे जो पोस्ट यूरेनियम एलिमेंट्स हैं वो most of the them are synthetic in nature, artificially synthesised. Yes, properties भी पढ़ेंगे, बट फिलहाल के लिए मुझे यहाँ तक बता दो क्या ये सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं या फिर नहीं। ओके, अगर आज की जो हमने बातें डिस्कस की हैं वो बातें क्लियर हैं तो फिर हम यस कल से डिस्कस करना शुरू करेंगे आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यस ये बात हम डिस्कस करने वाले हैं, है ना, वैलेंस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई समस्या है तो प्लीज़ पूछ लीजिए। क्लियर है सारी बातें, समझ में आई ये कहानी कि कैसे आपके पीरियोडिक टेबल की एक शुरुआत हुई थी, है ना। चलिए, बहुत अच्छी बात है। और अभी तक जिन जिन लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया, सेशन को शेयर नहीं किया, वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही साथ हमें आप ये भी बता सकते हो कि आगे आप क्या पढ़ना चाहते हो, है ना, आपकी क्या डिमांड है। आप 12 बजे ले लो फिर आफ्टर राजीव सर। यस, वो टाइम शेड्यूल देखते हैं, है ना, ऐसा होता है कि शेड्यूल को थोड़ा सा डिसाइड करना पड़ता है। ओके, शेड्यूल के अनुसार जो भी शेड्यूल बनेगा वो हम फॉलो करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, बट शुरू किया है तो yes we will complete this. Sir more stable configuration भी पढ़ा देना। यस, मैंने पहले ही बताया आपको, है ना, पीरियोडिक टेबल की जो सारी बातें हैं, ठीक है, तो देख सकते हैं हम valence electronic configuration, atomic parameters जैसे कि Z effective, atomic radii, ionization energy, electronegativity, electron enthalpy, electron, uh, enthalpy of atomization, occurrence, metallic character. फिर हम कंपाउंड्स की भी बातें करेंगे दोस्तों, जैसे कि कोऑर्डिनेशन नंबर। पूरे पीरियोडिक टेबल में हम देखेंगे किस एलिमेंट की क्या कोऑर्डिनेशन नंबर आ सकती है, किस ग्रुप में सबसे स्टेबल कोऑर्डिनेशन नंबर कौन सा हो सकता है, ये सारी बातें हम करेंगे। ओके, यस, फिर हम बात करेंगे बॉन्ड एंथैल्पी ट्रेंड्स, है ना, जो कंपाउंड बेसिकली जो जनरल कंपाउंड्स मिलते हैं, ऑक्साइड्स ले लो, हाइड्राइड्स ले लो, क्लोराइड्स ले लो, है ना, इनके हम बॉन्ड एंथैल्पी की बात करेंगे। बाइनरी कंपाउंड्स को डिस्कस करेंगे, वाइडर एस्पेक्ट्स ऑफ periodicity, यानी periodicity के जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो कहाँ कहाँ और अप्लाई होंगे, ये सारी बातें भी हम करने वाले हैं। और साथ ही साथ anomalous behaviour of first element of each group, ये भी बात करने वाले हैं। तो this is going to be a very important session, okay, very important series. Okay sir, inert pair effect में तो मेन ग्रुप में पढ़ाते हैं ना, वो हम यहाँ पे भी डिस्कस करेंगे। सर ग्रुप थ्योरी की क्लास आगे होगी? यस, ग्रुप थ्योरी की क्लास आगे होगी और वो मंडे से कंटिन्यू की जाएगी 11 ए एम पे ही। ओके, और जब मंडे जुड़ोगे आप 11 ए एम शार्प जुड़ना है, राजीव सर आपको ग्रुप थ्योरी समझाएंगे। ओके सर, इस बार csir net में ionization energy E one, E two, E three दे दिया। यस, तो देखो ये क्वेश्चन पूछा गया, आई थिंक ये भी 4 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। यस मृत्युंजय, ये 4 मार्क्स का क्वेश्चन था या फिर एक 2 मार्क्स का क्वेश्चन था, ये बता दो। 4 मार्क्स। तो देखो periodicity का आप कह सकते हो कि 8 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। यस, periodicity से गाइस 8 मार्क्स आए हैं। Okay, it is very important topic, इसीलिए। ओके, यस, वो भी डिस्कस करेंगे मृत्युंजय अपन। <clears throat> Thank you so much sir, bye, love you sir. Yes, thank you आप सभी को, thank you very much for attending this session. अपना प्यार, अपना सपोर्ट बरकरार रखिएगा, ऐसे ही हम पे प्यार बरसाते रहिएगा। और आपकी जो भी डिमांड है, जो भी आपको पढ़ना है वो हमें बता दीजिएगा थ्रू कमेंट्स, है ना, थ्रू चैट, हम वो लाने की कोशिश करेंगे आपके लिए। Okay, so thank you guys, thank you very much and, uh, मिलते हैं कल। ओके, कल आपको शार्प 11 बजे जुड़ना है, हम इसके आगे की कहानी डिस्कस करेंगे और यहाँ से तो असली पिक्चर शुरू होती है, है ना, जिससे अपन को मार्क्स मिलेंगे। तो कल मिलते हैं गाइस। ओके, सो तब तक के लिए take care and happy learning. Mohammad Mushir study, thank you sir, thank you Mohammad. Nisha, thank you sir. चलिए चलिए जी, thank you, thank you, thank you. Okay चलिए, तो सेशन को मैं एंड करता हूँ गाइस, कल मिलेंगे। Thank you and happy learning.